नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। स्वतंत्रता दिवस की आप सबको दिली मुबारकबाद। आज़ादी का पर्व हम सब अमन चैन से मनाएं। आज़ादी तो हमें जान से प्यारी है और इसे हासिल करने के लिए अनगिनत भारतीयों ने जान की बाजी लगाई। गांधी से लेकर भगत सिंह तक सारे चेहरे, जो तिरंगा चमक रहा है ना, दमक रहा है ना, इन सब में तमाम वीरांगनाओं, वीरों की छवियां हैं। आज भी आज़ादी एक धड़कता हुआ जज्बा है। किसी भी तरह से, किसी भी तरह की गुलामी के खिलाफ, नफरत की हुकूमत के खिलाफ आज़ादी धड़कती है हमारे आपके दिलों में। लेकिन सबसे बड़ा खतरा भी इसी आज़ादी पर है। प्यारे देश में आज़ादी के मायने भी अलग-अलग हो गए हैं। अब देखिए ना, आज़ादी तो है, लेकिन कई बार ऐसा लगता है कि आज़ादी सच बोलने की नहीं, झूठ बोलने की आज़ादी है। आइए देखते हैं आज़ाद भारत में आज़ादी का पर्व और आज़ादी के अलग-अलग मायने। आइए तिरंगा लहराते हुए, घरों में तिरंगा लगाते हुए देखते हैं कि इस देश में किन्हें झूठ बोलने की आज़ादी है और किन्हें सच बोलने की आज़ादी नहीं है, किसे अमन की आज़ादी नहीं है और किन्हें नफरत फैलाने की आज़ादी है। शुरुआत हम करेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi जी से। Narendra Modi जी ने सदन में अविश्वास प्रस्ताव का जवाब देते हुए कुछ अहम बातें रखी देश और दुनिया के सामने। आपको याद ही होगा, यह अविश्वास प्रस्ताव आया था विपक्ष की तरफ से, इंडिया की तरफ से, मणिपुर में जो हिंसा हो रही है उस पर प्रधानमंत्री को बाध्य करने के लिए कि वो मणिपुर पर बोले। 2 घंटे से अधिक समय का जवाब था प्रधानमंत्री जी का, जिसमें वे बस 10 मिनट बोले मणिपुर पर, और उसमें भी जो बोले वह किस तरह का झूठ था यह भी पूरी दुनिया ने देखा। 3 मई से मणिपुर लगातार जल रहा है और इस संदर्भ में मोदी जी ने जब अपना जवाब रखा तो आज के हालात के बजाय वे पहुंच गए प्रधानमंत्री नेहरू के शासनकाल में और वहां जाकर गड़बड़ी तलाशने लगे। उन्होंने एक जिक्र नहीं किया कि किस तरह से डबल इंजन की सरकार बड़े पैमाने पर दोषी है या उसके ऊपर आरोप लग रहे हैं हिंसा फैलाने का।
यह जिक्र भी नहीं किया कि 6000 से अधिक जो एफआईआर हुई हैं उनका निपटारा कैसे होगा। यानी एक तरह का झूठ था। और उससे भी बड़ी बात, अनगिनत बातें हैं, खाली दो चीजों का मैं यहां जिक्र करूंगी क्योंकि यहां चर्चा आजादी की हो रही है। उन्होंने जिक्र किया कि बिहार के दरभंगा में अत्याधुनिक एम्स बनने का जो दावा ठोका उन्होंने, वह तो अपने आप में जबरदस्त था, क्योंकि लोगों ने बताया, तुरंत ही लोग पहुंचे दरभंगा भागते भागते और उन्होंने वहां जाके देखा कि दरभंगा में जहां एम्स बनाने का दावा है वहां तो अभी कुछ भी नहीं है। और इस बारे में बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बताया कि बिहार सरकार ने इस एम्स के लिए जमीन दे दी, लेकिन केंद्र सरकार ने रोड़ा अटका दिया। अब देखिए ना, यह कैसा झूठ है, वह भी देश की संसद में, और इसकी आज़ादी है। इसी क्रम में आइए देखें कि इसी मानसून सत्र में देश के गृह मंत्री Amit Shah जी ने किस तरह से सच और झूठ, झूठ और सच सामने रखा। बस दो मिसालें। मानसून सत्र में Amit Shah जी ने जिक्र किया कलावती का, महाराष्ट्र यवतमाल की रहने वाली कलावती का, और उन्होंने बताया कि किस तरह से कलावती के बहाने उन्होंने निशाना साधा राहुल गांधी पर और बताया कि किस तरह से कलावती को राहुल गांधी ने पूरी तरह से बिसरा दिया, हालांकि वह उनके घर गए थे। लेकिन हिम्मत देखिए कलावती जी की, उन्होंने बीबीसी को इंटरव्यू दिया और साफ शब्दों में कहा कि जो कुछ Amit Shah ने कहा वह सच नहीं, मुझे सब कुछ राहुल गांधी ने उपलब्ध कराया, बिजली, पानी, घर और वित्तीय मदद।
आता आपल्याला राहुल भाऊनं आपल्याला भेट दिल्यानंतर आपलं त्यानं दालिंद्र दूर केलं, तर आपल्याला जरासं आता समाधानच आहे. 3 लाख रुपयाचे पहिला चेकच दिले, चेकच दिला होता ना, मग त्यानं खात्यावर जमा करून दिले.
यह सब कुछ राहुल गांधी की तरफ से दिया गया, लेकिन देश के गृह मंत्री सदन में खड़ा होकर सीधे सीधे झूठ बोल गए कि यह सब कुछ Narendra Modi जी ने दिया। और दूसरा झूठ और सच तो जबरदस्त है। उन्होंने दावा किया कि 3 दिन तक यूक्रेन और रूस के बीच जो युद्ध चल रहा है उसे रुकवाने का काम माननीय सम्माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने किया। अब सवाल ये है कि ये जो सच और झूठ की लड़ाई है, ये जो कभी झूठ है और कभी सच है, इसकी आज़ादी किसे है और क्यों है? इसी क्रम में दोस्तों आइए ज़रा टटोलते हैं कि भ्रष्टाचार की क्या स्थिति है, क्या सच और क्या झूठ, और किसे सच और झूठ बोलने की आज़ादी। इस मामले में कैग की रिपोर्ट बाहर आई है।
कैग यानी भारत के नियंत्रक व महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट, और इस रिपोर्ट में सबसे पहले जिक्र है प्रधानमंत्री आयुष्मान कार्ड योजना को लेकर। क्या बड़ा घोटाला है, इस घोटाले पे कहीं चर्चा नहीं है। कैग की रिपोर्ट बता रही है कि 7.5 लाख लाभार्थियों को एक ही मोबाइल नंबर पर रजिस्टर किया गया है। 1.39 लाभार्थियों को दूसरे मोबाइल नंबर पर रजिस्टर किया गया है और 40,000 से अधिक परिवारों की संख्या, जी हाँ, 40,000 से अधिक जो परिवार हैं उनके सदस्यों की संख्या बताई गई है 11 से लेकर 200 तक। जबरदस्त रामराज है। और तो और मृतकों के नाम पर करोड़ों रुपए का भुगतान किया गया है। अगर इसमें सिर्फ मध्य प्रदेश पर आप फोकस करें तो पता चलता है कितने बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा हुआ है। और इसमें जो निजी अस्पताल हैं, जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, उनकी तो पौ 12 हुई है। CAG report बता रही है कि इसके तहत बड़े पैमाने पर ऐसे लोगों को फायदा पहुंचा है जो जीवित ही नहीं थे। इस रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में 100 बेड की क्षमता जिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स की है, वहां पर 230 मरीजों को एडमिट करना तक दिखाया गया है। CAG report में यह बताया गया है कि 447 मरीज जिनकी अस्पताल में भर्ती हुए बिना ही मौत हो गई, इन तमाम मरीजों के लिए भी 1.2 करोड़ की राशि क्लेम की गई है। एक ही मरीज एक ही समय में एक साथ कई अस्पतालों में उसका इलाज करता दिखाया गया है। रिपोर्ट के अनुसार 8,000 से अधिक मरीजों को एक समय में ही कई अस्पतालों में इलाज करता हुआ दिखाया गया है। अब देखिए, यह है प्रधानमंत्री की ब्रांड एम्बेसडर योजना, आयुष्मान योजना। इसका यह घोटाला, क्या आपने सुना इस पर कहीं टीवी डिबेट होते हुए? क्योंकि ये हमारा और आपका ही पैसा है। इसी CAG report के जरिए एक और बड़ा घोटाला सामने आया है। यह घोटाला है द्वारका एक्सप्रेस-वे को लेकर। 1 किलोमीटर की सड़क 18 करोड़ रुपए में बननी थी और बनी 250 करोड़ रुपए में। 1 किलोमीटर सड़क is equal to 250 crore रुपए। घोटाला कितना बड़ा है आप खुद जोड़िए, कितने जीरो लगेंगे इसमें। लेकिन चर्चा न सदन के भीतर हो पाई ना सदन के बाहर बनी है, क्योंकि पैसा तो गरीब जनता का ही है। इसी तरह से CAG report यह भी बता रही है कि जो अयोध्या डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो ब्रांड प्रोजेक्ट है, राम मंदिर से जुड़ा हुआ प्रोजेक्ट है, इसमें ठेकेदारों को अनड्यू यानी गैर वाजिब फायदा पहुंचाया गया है। और HAL पर भी कैग की गाज गिरी है। उसने बताया है कि डिजाइन में गड़बड़ी की वजह से किस तरह से करीब 160 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। सिर्फ इतना ही नहीं, कैग NHAI तक पहुंची है और उसने बताया है कि किस तरह से टोल नियमों का उल्लंघन करके भारतीय नागरिक जो सड़क पर चल रहे हैं उनसे 154 करोड़ रुपए, जी हां 154 करोड़ रुपए गलत ढंग से वसूले गए हैं। भारतमाला की नीलामी को लेकर भी बड़े सवाल खड़े करती है CAG report. अब आप देखिए ये सारे भ्रष्टाचार की तमाम बानगी, ये जो पूरी की पूरी ट्रेन चल रही है ये हमारे सामने है। लेकिन क्या इस पर हम और आप बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं? हमारा मीडिया क्या इस पे बात करता हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं, और इसकी बहुत बड़ी वजह है। दरअसल इस देश में जो चलन चला है वह यह कि सच पर लब सिल लो, बंद कर लो आवाज को, और अगर आप आवाज उठाते हैं तो आपकी आज़ादी खतरे में पड़ जाती है। बहुत सीधा माहौल दिखाई दे रहा है कि अगर आप इस देश में प्रेम, अमन और शांति चाहते हैं तो आपको इसकी आज़ादी नहीं, लेकिन अगर आप नफरत फैलाना चाहते हैं तो इसकी पूरी आज़ादी है। और दूर क्यों जाएं देखने के लिए, देश की राजधानी दिल्ली से बस कुछ ही किलोमीटर दूर गुड़गांव, मेवात, नूह को जलाने की जो आज़ादी है, जो पूरी ब्रिगेड उतारू है, आप देखिए उस पर कहीं से कोई रोक टोक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट, देश की सर्वोच्च अदालत लगातार कह रही है कि हेट स्पीच पर रोक लगाई जानी चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को बोलने की आज़ादी होगी, सरकारों को उस पर अमल करने की कोई बाध्यता नहीं दिखाई देती है। हेट स्पीच उसका सिलसिला जारी है और बेरोक टोक जारी है। सुप्रीम कोर्ट एक तरफ, दूसरी तरफ आपको दिखाई देता है कि खुलेआम मुसलमानों के आर्थिक बायकॉट की आह्वान होते हैं, अपील जारी होती है, ब्रिगेड जमीन पर उतरती है। पलवल में पंचायत करके खुलेआम मुसलमानों को निशाना बनाने का कॉल दिया जाता है, आह्वान होता है, और तो और सरकार से अपील होती है कि हिंदुओं को दोबारा से शोभा यात्रा निकालने की इजाजत मिले और उन्हें हथियारों के लाइसेंस भी दिए जाएं। सब कुछ हो रहा है और देखिए तमाम टीवी चैनल तो एक तरफ हैं ही, लेकिन यह खास टीवी चैनल है सुदर्शन न्यूज़। इसके एक संपादक को मजबूर होकर हरियाणा सरकार गिरफ्तार भी करती है, लेकिन फर्क कहाँ पड़ता है, क्योंकि इनका मिशन तो बहुत साफ है। इनका मिशन है भड़काऊ भाषण और नफरत फैलाना। आप देखिए जिस तरह से सुदर्शन अपने प्लेटफॉर्म को देता है, नूह में हिंसा का पूरा का पूरा वितान, भड़काऊ भाषण देने वाले, वीडियो जारी करने वाले बिट्टो बजरंगी को सम्मानित करता है, तो देखकर खुलेआम लगता है कि इस मुल्क में दरअसल नफरत फैलाने, मारने, इसकी आज़ादी बड़े पैमाने पर मिलती जा रही है। वरना कैसे संभव है कि खुलेआम पंचायतें मुसलमानों के कत्लेआम का आह्वान करें, खुलेआम पंचायतें एक तरफ खड़े होकर अमन चैन को रौंदती रहें, और वह भी तब जब देश आज़ादी का जश्न मना रहा है। आज़ादी के इस पर्व पे सबसे बड़ी मार पड़ रही है नफरत की इस ब्रिगेड से। एक बात हम भूल जाते हैं जो राहत इंदौरी साहब बहुत पहले कह गए, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पर सिर्फ हमारा मकान थोड़ो है। अब आप देखिए ये जो नफरती ब्रिगेड है, इसने जिस तरह से पूरे देश में आज़ादी के माहौल को खराब किया है, उसमें सभी निशाने पर हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमान, मीडिया का वह हिस्सा भी जो देश में आज़ादी, लोकतंत्र, अमन चैन को स्थापित करना चाहता है, वह भी इनके निशाने पर हैं। उन पर भी लगातार अलग ढंग से निशाना साधा जा रहा है, उनकी देशभक्ति पर सवाल उठाया जा रहा है। देश की आज़ादी ने लंबा सुनहरा संघर्ष में सफ़र तय किया है, सफ़र तय कर रही है। और इसी क्रम में मुझे याद आती है अली सरदार जाफरी की लिखी ये चंद लाइनें। कौन आज़ाद हुआ, किसके माथे से गुलामी की सियाही छूटी, मेरे सीने में, मेरे सीने में अभी दर्द है महकूमी का। ये लाइन आज़ादी के समय लिखी थी सरदार जाफरी ने। और आज जब इन लाइनों को पढ़िए तो लगता है कि किस तरह से झूठ और नफरत की गुलामी हमारे चारों तरफ सिर उठाई हुई है। लेकिन अच्छा ये है कि आज़ादी की अलख हर दौर में जलती रहती है, जल रही है और अच्छाई दूर तक पहुंचती है। ओडिशा के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस मुरलीधर की विदाई का यह वीडियो बताता है कि सच के पक्ष में निर्भीकता से खड़े हुआ कोई भी शख्स मोहब्बत बटोरता है और यही मोहब्बत दरअसल आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। जस्टिस मुरलीधर दिल्ली में भी थे। दिल्ली को जब जलाया जा रहा था उस समय वह दिल्ली हाई कोर्ट में थे और उस समय भी उन्होंने कोशिश की थी दिल्ली को जलने से रोकने के लिए। और चूंकि हम अमन के रखवाले हैं, हम मोहब्बत को चाहने वाले हैं, आशा का दामन हम कभी छोड़ते नहीं, इसलिए अंत में मैं अपने प्रिय कवि वीरेन डंगवाल की ये कुछ लाइनें आपके साथ साझा करती हूँ। हर दौर कभी तो ख़त्म हुआ ही करता है, हर कठिनाई कुछ राह दिखा ही देती है। आए हैं, आए हैं जब चलकर इतने लाखों बरस, इसके आगे भी चलते ही जाएंगे। आएंगे, आएंगे, उजले दिन ज़रूर आएंगे। शुक्रिया।